हेलो, आज हम डिस्कस करेंगे big-M method के बारे में, ठीक है। तो जैसा कि हमने प्रॉब्लम्स में काफ़ी प्रॉब्लम्स में काफ़ी प्रॉब्लम्स को पढ़ लिया है, तो ये इम्पॉर्टेंट मेथड है सिंप्लेक्स की big-M method. तो इसके जो सवाल होंगे इसको हम किस तरीके से करेंगे, तो सबसे पहले हम big-M method को समझ लेते हैं कि big-M method होती क्या है। देखिए, big-M method में कुछ नहीं करना है, जो हमारा दिया जाएगा उसको सबसे पहले हमारा फर्स्ट काम है कि हम स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है ना, स्टैंडर्ड फॉर्म प्रॉब्लम। इसके बाद हमारा सेकंड स्टेप होता है। सेकंड स्टेप में क्या करते हैं, जो हमारा देखते हैं जब हम स्टैंडर्ड फॉर्म में करते हैं, करते समय हमारा क्या होता है, जो लार्ज निगेटिव आता है, लार्ज निगेटिव, निगेटिव कब आता है, जब हमारा ग्रेटर देन इक्वल टू होता है, ठीक है ना, ग्रेटर देन इक्वल टू। तो उसमें हम क्या लेते हैं, वेरिएबल लेते हैं। तो हमारा जो भी होता है उसके साथ हम एक आर्टिफिशियल वेरिएबल का चुनाव करते हैं, ठीक है ना। तो जैसे हम असाइन करेंगे अगर लार्ज निगेटिव, तो कोई भी अगर हमारा होगा प्लस एस माइनस का एस वन या माइनस का एस टू, ठीक है ना। तो उसके साथ हम मल्टीप्लिकेशन, अगर हमारा क्या है मिनिमाइज है तो हम क्या लेंगे, अगर हमारा फंक्शन कैसा है मिनिमाइज है तो हम लेंगे क्या, प्लस एम, ठीक है ना। और हमारा इधर क्या है प्रॉब्लम मैक्सिमाइज है तो हम क्या लेंगे minus M. Same third step में हम क्या करेंगे, simplexmethod की सहायता से पूरा सॉल्व कर देंगे, ठीक है ना। तो हमें बस इसी तीनों चीज़ का ध्यान रखना है और इन्हीं की सहायता से सॉल्व करते जाना है। तो चलिए हम चलते हैं बैक टू सवाल पर। हमारा प्रॉब्लम क्या है, मैक्सी मिनिमाइजेशन, ठीक है ना, मिनिमाइज। तो हम लिख लेते हैं सबसे पहले स्टैंडर्ड एलपीपी। स्टैंडर्ड एलपीपी में कन्वर्ट करते समय स्टेप फर्स्ट में हम देखते हैं कि हमारा क्या है, minimise, minimise z equal to two x one plus three x two. इधर देख लेते हैं सब्जेक्ट टू कांस्टेंट। अब क्या है कि जो x one plus x two greater than equal to है, यानी इसमें हमारा माइनस सरप्लस वेरिएबल, उसके साथ एक आर्टिफिशियल वेरिएबल भी प्रयोग में लाएंगे, ठीक है ना। तो आर्टिफिशियल वेरिएबल हम ले लेते हैं ए वन, ठीक है।
equal to five. अभी ये सेकंड वाला equation x one plus two x two, अब ये ग्रेटर देन इक्वल टू है तो इस भी, भी माइनस का एस टू आएगा। हम डायरेक्ट इसके इसमें क्या ले लेते हैं हम a two equal to six. अब इधर देख रहे हो एस वन एस टू भी है और ए वन ए टू, हमने आर्टिफिशियल वैल्यू यहाँ पर लार्ज निगेटिव दोनों में आ रहा है, ठीक है ना। तो इसको ख़त्म करने के लिए हम क्या करते हैं, देखते हैं, पहले लिख लेते हैं कौन कौन से वेरिएबल हैं, x one x two S one S two A one A two. ये नॉन नेगेटिव क्या है, सारे जीरो हैं। अब जो हमारा एस वन होगा zero S one zero S two, ठीक है ना। अब हमने क्या किया था, जो ए वन और ए टू थे उनको क्या कर देंगे हम, दे देंगे M A one plus M A two, ठीक है ना। अब हम देखिए, अब हम क्या करते हैं, हमारा स्टैंडर्ड बन गया है स्टैंडर्ड। अब इस, अब हम क्या करना है, इसके बाद हमें सिंप्लेक्स टेबल फाइंड करना है। तो हम पहले इसका फिजिबल इनर्शियल फिजिबल सॉल्यूशन निकालते हैं, देखते हैं इनर्शियल फिजिबल सॉल्यूशन निकालते समय हमें क्या मिलता है। अगर हम एक्स वन एक्स टू की वैल्यू रखते हैं तो हमें ए वन एस वन और एस टू की वैल्यू कैसी मिलेंगी, निगेटिव में। अब हमें क्या मिल जाएंगी, पॉजिटिव मिल जाएंगी। अगर हम इसके पहले अगर एक आर्टिफिशियल वेरिएबल नहीं लेते तो हमें क्या मिलती, निगेटिव। इसलिए हमें इसमें क्या लेना पड़ा, आर्टिफिशियल वेरिएबल। तो हम इसका क्या कर लेते हैं, सिंप्लेक्स टेबल का चुनाव करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इनर्शियल फिजिबल सॉल्यूशन निकाल लेंगे, तो लिख देंगे इनर्शियल फिजिबल सॉल्यूशन। जब हम एक्स वन और एक्स टू और एस वन एस टू इनकी वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो हमें ए वन और ए टू की वैल्यू पॉजिटिव फाइव और सिक्स प्राप्त हो जाती है, ठीक है ना। तो इसकी सहायता से अब हम चलते हैं टेबल पर, तो लिखेंगे नीचे से सिंप्लेक्स टेबल। अब हम लिख ड्रा करेंगे तो लिखेंगे बाई सिंप्लेक्स टेबल या लिख देंगे कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्ट सिंप्लेक्स टेबल। हम सिंप्लेक्स टेबल को फाइंड करेंगे या ड्रा करेंगे, उसकी सहायता से हम जेड और डेल जे की वैल्यू, अब हम जैसा हमने बैक टू बैक जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में किया था वैसा ही हमें करते जाना है, कुछ भी हमें इसमें चेंजेस नहीं करना है।
अब देखो हमने क्या किया, इसको ड्रा कर लिया है कंस्ट्रक्ट। अब जो हमारा एक्स बी यानी क्या था, एक्स वन इधर एक्स टू, इधर हमने लिया था S one S two A one A two, ठीक है ना, ये हमने ले लिए हैं। अब इसके ऊपर हम देखते हैं कि हमारा x one x two minimum में एक्स वन एस टू और एस वन एस टू और ए वन ए टू, इनके जो कॉफिशिएंट हैं वो हमारे क्या हैं, एस वन का हमारा दिख रहा है, एस वन का क्या है टू, एस टू का थ्री, ज़ीरो ज़ीरो एम और एम, ठीक है ना। इसमें हम इधर ले लेते हैं मिनिमम रेशियो के लिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमारा जो बेसिक वेरिएबल, बेसिक वेरिएबल हमने बता दिए थे, यहाँ पर देखें अगर हम एस वन एस टू को लेंगे, ये क्यों नहीं लेंगे, इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि ये निगेटिव हैं, तो निगेटिव के लिए हमने पॉजिटिव करने के लिए क्या लिया था, हमने ए वन और ए टू लिया था, इसलिए हम एस वन एस टू की जगह क्या ले लेंगे इधर ए वन और ए टू। इसके जो गुणांक हैं इधर क्या हैं, ए वन और ए टू के, इधर कैपिटल एम है और इधर भी कैपिटल एम है। एक्स भी क्या है इधर फाइव और सिक्स, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ज्यों का त्यों इधर लिख देना है, किसके साथ इस one x one x two one, S one क्या है माइनस वन, एस टू इधर है नहीं है ज़ीरो, ए वन क्या है वन, ए टू क्या है ज़ीरो, इधर एक्स वन वन, इधर एक्स टू क्या है टू, इधर क्या है S one minus one, S two क्या है सॉरी एस वन हमारा क्या है ज़ीरो, कुछ नहीं है, एस टू क्या है माइनस वन, इधर ए वन क्या मिलेगा ज़ीरो, ए टू क्या है वन। अब हमें ये चीज़ मिल चुकी है, इसकी सहायता से हम जेड की वैल्यू और किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, डेल जे की। तो यहाँ पर जेड और हमें डेल जे की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है ना। तो हम जेड और डेल जे की वैल्यू फाइंड करते हैं। आप जानते हो कि हम जेड की वैल्यू किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं, C B into X B, ठीक है। देखिए सी बी इधर दिया गया है एम कॉमा एम और एक्स बी दिया गया है फाइव कॉमा सिक्स, ठीक है ना। तो देखिए five into M plus six into M, तो फाइव एम और सिक्स एम कितना हो जाएगा इलेवन एम। तो जेड की वैल्यू हमारी कितनी मिली है इलेवन एम। तो यहाँ पर लिख देंगे हम जेड इक्वल टू कितना मिला है हमारा इलेवन एम, ठीक है ना। अब हमें डेल जे की वैल्यू निकालनी है तो हम वही मेथड यूज़ करेंगे। डेल वन क्या होता है, del one equal to C B into X one minus C one. C B दिया गया है M comma M, X one की वैल्यू देखो एक्स वन वन वन, तो one comma one minus C one, C one two, तो माइनस का टू, तो इधर कितना हो जाएगा वन प्लस वन माइनस टू, यानी टू एम माइनस टू, तो इधर कितना हो जाएगा टू एम माइनस टू, तो इधर लिख देंगे हम two M minus two, two M minus two, ठीक है ना। अब हम डेल टू की वैल्यू निकालेंगे, तो डेल टू की वैल्यू वही C B into X two minus C two, ठीक है। तो सी, सी बी, सी बी कितना है M comma M, X two, X two हमारा कितना दिया गया वन कॉमा टू, और हमारा सी टू, सी टू की वैल्यू क्या है थ्री, ये क्या है थ्री, तो इसको भी करेंगे तो m इधर आएगा टू एम, इधर आएगा माइनस थ्री, तो थ्री एम माइनस थ्री, तो इधर लिख देंगे हम थ्री एम माइनस का थ्री। अब हम डेल थ्री की इसी तरीके से हम डेल थ्री की वैल्यू निकालेंगे, तो डेल थ्री इक्वल टू हो जाएगा हमारा क्या होता है del three equal to by C V into S one minus C three. C V कितना है एम कॉमा एम दिया गया है, एस वन की हमारी जो वैल्यू दी गई है माइनस वन कॉमा ज़ीरो और सी थ्री की वैल्यू ज़ीरो दी गई है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस का एम, ठीक है ना। ओनली डेल थ्री की वैल्यू कितनी आएगी माइनस का एम, तो इधर भी हमारा माइनस का एम और इधर भी अगर हम करेंगे तो माइनस का एम होगा। इधर हमारा जी वन का फाइव, देखिए वन एम जीरो एम, इधर करेंगे माइनस एम तो एम में से एम गया ज़ीरो, सेम इसी तरीके से होगा ज़ीरो। अब हमारा क्या हो गया टेबल का हमारा जेड और डेल जे के मान प्राप्त हो गए। इसके बाद हम क्या करते हैं इनकमिंग वेक्टर निकालते हैं, ठीक है ना। तो इनकमिंग वेक्टर आप लोग I hope कि निकाल लेते हो। इनकमिंग वेक्टर होता क्या है कि हमें देख रहे हो कि हमारा क्या है सॉल्यूशन। इनकमिंग वेक्टर यहाँ पर कौन होगा, two m minus two, three m minus three, minus m minus. यहाँ पर अंक से देखा जाएगा तो माइनस टू बड़ा है, माइनस थ्री छोटा है, ठीक है, सॉरी जो संख्या हाँ माइनस थ्री छोटा है, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, इनकमिंग वेक्टर। तो इसको लिख देंगे हमारा क्या है, इनकमिंग वेक्टर। इनकमिंग वेक्टर होगा तो ये वाली हमारी क्या हो जाएगी, ये चीज़। अब हमें आउटगोइंग वेक्टर निकालना है। आउटगोइंग वेक्टर मिनिमम रेशियो क्या होता है, एक्स बी अपॉन एक्स के। कैसे निकलता है एक्स बी अपॉन एक्स के, जो हमारा एक्स बी आया है, एक्स बी फाइव अपॉन क्या हो जाएगा वन, यानी फाइव, इधर सिक्स अपॉन टू यानी थ्री। तो हमारा छोटा कौन सा मिल रहा है, थ्री, तो ये हमारा क्या होगा, आउट गोइंग, यानी ए टू क्या हो जाएगा हमारा आउट गोइंग, ए टू हमारा आउट गोइंग वेक्टर। तो हमारा ये पूरा इधर टू क्या मिला है हमारा की पॉइंट, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें वन चाहिए, यहाँ पर हमें क्या चाहिए, ज़ीरो चाहिए है। तो हम वन करने के लिए यहाँ पर टू का डिवाइड करेंगे, तो टेबल को हमें इम्प्रूव करना पड़ेगा। और नेक्स्ट टेबल में इसके बाद चलते हुए यहाँ पर हमें ज़ीरो लाना है, ठीक है ना, इतना ध्यान रखना है। तो चलते हैं नेक्स्ट टेबल में। अब हमने टेबल को इम्प्रूव किया, इम्प्रूव करने पर टेबल को ड्रा कर लिया है। ड्रा करने के बाद अब हमें क्या करना है, हम आप हाँ वहाँ पर हमारा आउटगोइंग वेक्टर क्या था, ए टू, ठीक है ना, और इनकमिंग वेक्टर था क्या था हमारा एक्स टू, ठीक है ना। तो चलिए देख लेते हैं। पहले हमारा ए वन का ए वन ज्यों का त्यों रहेगा, उसका कॉफिशिएंट क्या था हमारा कैपिटल एम, ठीक है। अब हमारा इनकमिंग वेक्टर क्या था वहाँ पे, देखिए incoming vector x two, x two का कॉफिशिएंट कितना है थ्री, ये हमने लिख दिया है, ठीक है। अब हम एक्स बी, एक्स बी लिख देंगे कितना हो, अब हमें एक्स बी इस तरीके से नहीं फाइंड करना है। अब हमें क्या करना है, जो हमारी एक्स टू इनकमिंग वेक्टर है इधर हमें क्या लाना है, टू, वन लाना है। तो हमें पूरी रो में क्या करने पड़ेगा, टू का डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, जो हमने नेक्स्ट सॉल्यूशन फाइंड किया था उसमें हम टू का डिवाइड करेंगे। तो इस वाली रो में अगर हम टू का डिवाइड करते हैं तो थ्री आएगा, one by two one zero minus one by two zero, तो वहाँ पर हम लिख देंगे। इसके बाद हम इसको इसमें इसका इसमें घटा देंगे आपस में, तो हमारा ये वाला रो आ जाएगा। तो हम लिख देते हैं, यहाँ पर अगर हमने टू का डिवाइड किया है तो इधर हमारा एक्स बी की वैल्यू जो आएगी थ्री, ठीक है ना। एक्स वन जो हमारा आएगा वो होगा one by two, x two आएगा वन, इधर जीरो, इधर का माइनस का वन बाई टू, ठीक है ना, और जो ए वन की वैल्यू होगी वो ज़ीरो होगी, और ए टू तो हमारा हट गया है, ठीक है ना, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये हमारा क्या हो गया था, आउटगोइंग वेक्टर, तो इसको हम हटा देते हैं, बार बार नहीं लिखते हैं क्योंकि जो चीज़ आउटगोइंग वेक्टर है वो चला जाता है। अब हम ए वन को लाना है तो ए वन कॉलम को लाने के लिए हम जो नई रो हमें मिली है इसमें से हम इसको घटा देंगे। तो घटाने के बाद हमें मिलेगा एक्स बी की वैल्यू यहाँ पर मिलेगी टू, ठीक है ना, एक्स वन की वैल्यू मिलेगी वन बाई टू, यहाँ पर एक्स टू की zero, minus one, one by two, one, ठीक है ना। अब हमें इसकी वैल्यू मिल चुकी है, अब हमें निकालना है इधर जेड की वैल्यू और डेल जे की वैल्यू, ठीक है ना। तो z equal to del J equal to, जिसको यहाँ पर समझ में ना आया होगा कि किस तरीके से, तो आप खुद सॉल्व कर सकते हो। पहली रो में टू, वहाँ पर जो हमने पिछले लास्ट में बताया कि इसमें टू का डिवाइड करना है, फिर जो इधर की नई रो आई है उसमें हमने फर्स्ट रो को क्या कर दिया, घटा दिया है, तो हमारी ये रो फाइंड हो चुकी है, ठीक है ना। अब हम जेड की वैल्यू और डेल जे की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, ठीक है ना। तो देखते हैं जेड की वैल्यू, तो जेड इक्वल टू क्या होता है, C B into X B, M comma three, और सी बी कितना टू कॉमा थ्री, तो इधर हो जाएगा two M plus three three जा नाइन, ठीक है ना। तो हमारा इधर जेड की वैल्यू क्या आई है, देखिए two M plus three three जा नाइन, तो जेड की वैल्यू हमारी आई है टू एम प्लस नाइन। तो लिख देंगे हम यहाँ पर जो हमें जेड की वैल्यू मिली है टू एम प्लस नाइन। इधर अगर हम डेल जे को सॉल्यूशन करेंगे तो हमें डेल जे की वैल्यू कितनी मिलेगी, फर्स्ट में देखते हैं del one, del one equal to होता है सी बी, सी बी कितना है M comma three into X one, one comma two, one comma two minus two, तो इधर हो जाएगा एम बाई टू, ठीक है, इसका गुणा करेंगे थ्री बाई टू और माइनस टू, टू का एलसीएम ले लेंगे तो इधर एम बचेगा, इधर तो थ्री बचेगा, इधर फोर हो जाएगा, फोर में से थ्री गया तो इधर हो जाएगा M minus one upon two, ठीक है ना। तो इधर लिख देंगे M minus one upon two. इधर अगर हम इसका करेंगे तो हमें ज़ीरो फाइंड होगा, इधर हम करेंगे तो माइनस एम प्राप्त होगा, इधर करेंगे तो M minus three upon two होगा, इधर करेंगे तो ज़ीरो। ये आप सॉल्व कर लेना, इतने इसकी वैल्यू आएगी। अब हमें क्या करना है, आउटगोइंग इनकमिंग वेक्टर देखना है। तो इनकमिंग वेक्टर यहाँ पर देखते हैं, Minus three m minus one upon two zero minus m m minus one three upon two upon zero. तो इधर देखते हैं इसकी वैल्यू क्या है कि हमारी सबसे छोटी फाइंड हो रही है, ठीक है ना, इसलिए हम इसको क्या कर लेंगे, इनकमिंग वेक्टर ले लेते हैं। तो ये हमारा हो जाएगा इनकमिंग वेक्टर, इनकमिंग वेक्टर। तो इनकमिंग वेक्टर में ए वाला, तो हमारा अब हमें आउटगोइंग वेक्टर निकालना है, तो आउटगोइंग वेक्टर किस तरह से एक्स बी अपॉन एक्स के, तो एक्स बी अपॉन एक्स के, जब इसका टू वन बाई टू करेंगे तो इधर आ जाएगा फोर, इसका करेंगे three into T by two, three divide by one by two, तो इधर आ जाएगा सिक्स। ये हमारा सबसे छोटा है तो ये हो जाएगा हमारा आउटगोइंग वेक्टर ए वन। तो हमारा वन, वन बाई टू क्या हो जाएगा, की पॉइंट हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, हमारा डेल जे की वैल्यू जो है नॉन निगेटिव ज़ीरो है, तो यानी हमारा सॉल्यूशन अभी ऑप्टिमल नहीं मिला है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, टेबल को इम्प्रूव करना पड़ेगा। तो चलिए नेक्स्ट टेबल में चलते हैं। अब हमने टेबल को कर लिया है इम्प्रूव, तो क्या करते हैं, डेरा कर लिया है ड्रा। अब क्या करना पड़ेगा हमें देखना, टेबल में यहाँ पर हमें क्या था हमारा आउटगोइंग वेक्टर, तो ये वाला तो हमारा चला जाएगा। जो हमारा क्या था इसमें इनकमिंग वेक्टर क्या था एक्स वन, तो एक्स वन हमारा आउटगोइंग की जगह आ जाएगा। इसका कॉफिशिएंट क्या दिख रहा है टू, तो यहाँ पर टू आ जाएगा। अब एक्स टू दिया ही गया है थ्री, ठीक है ना। अब इस रो में हमें क्या चाहिए है, वन इधर, पहले तो इधर करेंगे वन चाहिए तो इधर हमें क्या करना पड़ेगा, टू का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, ठीक है ना। तो टू का मल्टीप्लिकेशन करेंगे फर्स्ट रो में, टू टू या फोर, इधर वन, इधर जीरो हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, इधर वन हो जाएगा, ठीक है ना। अब इस, इस वाली रो में हमें वन प्राप्त हो गया है। अब जब मैंने वन, तो इसमें क्या करना पड़ेगा, हमें टू का डिवाइड करके इधर वन बाई टू का डिवाइड करके इस रो में घटा देना है। तो हमारा जो नई इस वाली एक्स टू रो होगी वो होगी एक्स we इधर आएगा वन, एक्स वन की वैल्यू आएगी ज़ीरो, इधर एक्स टू की वैल्यू आएगी वन, इधर एस वन की वैल्यू आएगी वन, एक्स टू की वैल्यू आएगी माइनस वन, ठीक है ना। तो इधर हम अब हम जेड की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो जेड और डेल जे, जेड और डेल जे की वैल्यू निकालने के लिए फोर टू जा एट, थ्री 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 वन जा थ्री, एट और थ्री कितना होगा इलेवन, तो हमारी जेड की वैल्यू कितनी मिलेगी इलेवन। अब हम डेल जे की वैल्यू फाइंड करेंगे तो डेल जे हमारा कितना मिलेगा, अगर हम इसको करेंगे, देखो एक मिनट, डेल वन क्या होगा, C B two comma three C B X B C B into X one one comma zero minus two, ये तो हो जाएगा टू वन जा टू, इधर थी जीरो इधर माइनस, तो इधर ये वाला जीरो होगा। डेल टू की वैल्यू देख लेते हैं, two comma three zero comma one minus three, तो इधर तो ये तो कितना चला जाएगा जीरो में, इधर थ्री, ये भी हमारा जीरो में चला जाएगा फंक्शन। अब डेल थ्री देख लेते हैं, तो डेल थ्री हमारा टू कॉमा थ्री, ये क्या है two comma minus one minus zero, तो टू टू जा फोर माइनस थ्री, ये वन आ जाएगा। और नेक्स्ट भी हमारा इसी तरह से डेल फोर अगर हम निकालते हैं तो हमारा होगा जाएगा two comma three one comma minus one, ये तो जीरो ही होगा, तो टू वन या टू माइनस इधर कितना हो जाएगा माइनस टू वन या टू माइनस थ्री, यहाँ पर हमारा इसकी वैल्यू कितनी आएगी, इधर हम करेंगे तो इधर हमारा जीरो आएगा, ठीक है ना, फाइंड करते हैं। तो अगर हम इसका इस तरीके से हम सारी वैल्यू निकालते हैं तो हमारी वैल्यू, अभी हमने फर्स्ट वैल्यू निकाली थी डेल वन, तो हमारी डेल वन की वैल्यू ज़ीरो फाइंड होगी, इधर ज़ीरो फाइंड होगी, इधर वन, और इधर भी हमारी कितनी ज़ीरो फाइंड होगी। तो देख रहे हो हमारे सारे निगेटिव क्या है, नॉन नॉन निगेटिव आ चुके हैं और वन, तो यहाँ पर हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन मिल जाता है। तो लिख देते हैं since all del J non negative क्या है ज़ीरो, ठीक है ना, फॉर मिनिमम मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम। तो हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन हो जाएगा मैक्स क्या हो जाएगा मिनिमम जेड, हमने minimum minimum Z equal to क्या है इलेवन प्राप्त हुआ है, और हमारी एक्स वन की वैल्यू कितनी प्राप्त हुई है फोर, और एक्स टू की वैल्यू कितनी प्राप्त हुई है वन। तो हमारा यही क्या हो जाएगा ऑप्टिमल सॉल्यूशन मिल जाएगा by big M method. Big M method में कुछ नहीं करना है, केवल एम आर्टिफिशियल वेरिएबल लेना है जो हमारा लार्ज निगेटिव रहेगा, और उसके कोफिशिएंट एम अगर मिनिमाइजेशन में है तो कैपिटल एम रहेंगे, मैक्सिमाइजेशन में है तो माइनस एम रहेंगे, ठीक है ना। तो इसी तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।